नमस्कार, खबरों की खबर में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ खुशबू। प्रधानमंत्री मोदी ने ये ऐलान करके सबको चौंका दिया कि केंद्र सरकार ही पूरे देश में मुफ्त टीकाकरण की जिम्मेदारी उठाएगी। सवाल ये है कि प्रधानमंत्री ने ये फैसला क्यों लिया, राज्यों से ये अधिकार छीनने की वजह क्या है? हमने जब इसकी तहकीकात की तो पता चला कि अगर टीकाकरण की जिम्मेदारी राज्यों को दी गई होती तो बहुत बड़ा घोटाला हो जाता और कांग्रेस शासित राज्य लोगों की जान बचाने की बजाय राजनीति करते। इसलिए प्रधानमंत्री मोदी ने हर राज्य का जायजा लिया कि किस राज्य में कितनी वैक्सीन भेजी गई और कितना इस्तेमाल हुआ। इससे हैरान करने वाला खुलासा हुआ कि राजस्थान, पंजाब, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, झारखंड, केरल, महाराष्ट्र और दिल्ली में काफी संख्या में वैक्सीन बर्बाद हुई हैं। जिन वैक्सीन से लोगों की जान बचाई जा सकती थी उसे बर्बाद कर दिया गया। आंकड़े बताते हैं कि राजस्थान में एक करोड़ साठ लाख वैक्सीन भेजी गई, लेकिन सिर्फ सत्तावन लाख वैक्सीन ही लोगों तक पहुंची। इसी तरह पंजाब में उनतीस लाख डोजेस भेजे गए, लेकिन सिर्फ आठ लाख चालीस हजार ही इस्तेमाल हो पाया। इसी तरह छत्तीसगढ़ में उन्नीस लाख डोजेस भेजे गए और सिर्फ चार लाख तीस हजार वैक्सीन यूज हुई। इसी तरह से हर कांग्रेस रूल्ड स्टेट में यही हाल है और कांग्रेस के युवराज Rahul gandhi हमेशा कोरोना वैक्सीन का रोना रोते रहे हैं। वैक्सीन की कमी का राग अलापते रहते हैं और कांग्रेस शासित राज्यों में ही वैक्सीन की सबसे ज्यादा कालाबाजारी, बर्बादी और हेराफेरी हो रही है। अलग अलग कांग्रेस शासित राज्यों में कोरोना वैक्सीन की जमकर बर्बादी हो रही है और शायद इसका कारण यही है कि ये वैक्सीन केंद्र सरकार ने मुहैया कराई है। और जाहिर सी बात है कि केंद्र सरकार और पीएम नरेंद्र मोदी से तो Rahul gandhi को इतनी मिर्ची लगती है कि कहने की हद नहीं। पिछले दिनों जब देश में कोरोना के केसेस उफान पर थे और अलग अलग राज्यों में वैक्सीन्स की कमी के कारण टीकाकरण की रफ्तार धीमी पड़ गई थी, तो कांग्रेस सांसद Rahul gandhi ने एक बार फिर केंद्र सरकार की वैक्सीन नीति पर सवाल खड़े किए थे और कहा था कि यही सबसे बड़ी समस्या है। कांग्रेस सांसद Rahul gandhi ने ट्वीट करके लिखा था कि केंद्र सरकार की वैक्सीन नीति समस्या को और बिगाड़ रही है, जो भारत झेल नहीं सकता। वैक्सीन की खरीद केंद्र को करनी चाहिए और वितरण की जिम्मेदारी राज्यों को दी जानी चाहिए, लेकिन सोनिया गांधी के सुपुत्र Rahul gandhi से ये पूछा जाना चाहिए कि क्या इसलिए वैक्सीन के वितरण की जिम्मेदारी राज्य सरकारों को दी जानी चाहिए ताकि वैक्सीन को पानी की तरह बहा दिया जाए, जैसा कि राजस्थान में हो रहा है। दक्षिणी राजस्थान के डूंगरपुर में खुद स्वास्थ्य विभाग के अधिकारियों ने ही जानकारी दी है कि वहां कोरोना वैक्सीन के पाँच सौ डोज बर्बाद हो गए हैं। टाइम्स now ने एक रिपोर्ट के हवाले से खबर दी है। राजस्थान पहले से ही वैक्सीन की बर्बादी को लेकर घिरा हुआ है। भाजपा ने मांग की है कि राज्य में वैक्सीन की बर्बादी की जांच केंद्रीय स्तर पर हो।
प्रदेश के भाजपा नेताओं ने केंद्र सरकार से इस मामले में हस्तक्षेप करने की मांग की है। राजस्थान विधानसभा में उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन को पत्र लिखकर विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले देकर स्थिति से अवगत कराया है। उन्होंने केंद्रीय मंत्री से एक जांच दल भेजने का आग्रह किया और साथ ही वैक्सीन की बर्बादी पर नियंत्रण के लिए कदम उठाने का भी निवेदन किया। उन्होंने कोरोना की तीसरी लहर की आशंका के बीच रणनीति के लिए राज्य के मार्गदर्शन की भी बात कही। उन्होंने आरोप लगाया कि वैक्सीन फ्रिज में जमाए भी जा रहे हैं। डॉक्टर हर्षवर्धन पहले ही राजस्थान के स्वास्थ्य मंत्री रघु शर्मा को पत्र लिखकर इस संबंध में चिंता जता चुके हैं और साथ ही उन्होंने वैक्सीन बर्बादी को रोकते हुए स्थानीय स्तर पर रणनीति बनाने के लिए भी कहा था। उन्होंने जीरो वेस्टेज का लक्ष्य तय करने की सलाह देते हुए नसीहत दी थी कि एक वैक्सीन डोज की बर्बादी का अर्थ है कि हम एक व्यक्ति को आवश्यक सुरक्षा प्रदान करने में अक्षम रहे हैं। राजस्थान सरकार अब भी मात्र दो प्रतिशत वेस्टेज की ही रट लगाए बैठी है। ऊपर से स्थिति ये है कि लोगों को वैक्सीन नहीं मिल रही। बारह जिले में तो अठारह से ज्यादा उम्र के लोगों के लिए वैक्सीन ही नहीं बची, जिसके बाद वहां के लोग अब मध्य प्रदेश के शिवपुरी जाकर टीका लगवा रहे हैं। ऐसा करने वालों की संख्या पाँच सौ से भी ज्यादा है। पिछले दो सप्ताह से ये सिलसिला चल रहा है। आपको याद दिला दें कि कोरोना की दूसरी लहर की चरम स्थिति में राजस्थान के सवाई माधोपुर जिले में मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले के मरीजों का इलाज बंद करा दिया गया था, जिससे दो की मौत भी हुई थी। उधर दैनिक भास्कर ने भी कोरोना वैक्सीन की उन पाँच सौ बत्तीस वायलों का वीडियो दिखाया जिन्हें कचरे के ढेर से उठाया गया था। इनमें से एक सौ तीस वायल पूरी भरी हुई हैं तो सौ से ज्यादा ऐसी हैं जिनमें आधी वैक्सीन भरी है। एक वायल से दस लोगों को वैक्सीन की डोज दी जाती है। दैनिक भास्कर के अनुसार वैक्सीन फेंकी और जमीन में गाड़ी ही नहीं गई, बल्कि जिले के लांबा हरिसिंह प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के पास नाले में जली हुई वैक्सीन भी मिली। वहीं रघुनाथपुरा पी एच सी से कोरोना वैक्सीन को फ्रिज में जमाकर बर्बाद करने का मामला सामने आया है। यहां कोरोना वैक्सीन की पचास वायल अर्थात पाँच सौ डोज ऐसी ही लापरवाही के कारण बर्बाद हुई हैं। चूक की सूचना वरीय अधिकारियों को भी नहीं दी गई और मामला दबा दिया गया। फ्रिज में तापमान दो से आठ डिग्री सेल्सियस तक रहना चाहिए, लेकिन इसका ध्यान नहीं रखा गया। अधिकारी जांच के लिए पहुंचे तो फ्रिज की चाबी किसी कर्मचारी के पास होने की बात कह के बहाना बनाया गया। इससे पहले दैनिक भास्कर ने अपनी पड़ताल में पाया था कि अस्सी प्रतिशत तक भरी हुई वैक्सीन की वायलें जमीन में गाड़ दी जा रही हैं। ऐसे दस स्वास्थ्य केंद्रों की पड़ताल के बाद अखबार ने कहा था कि वो सच दिखा रहा है और अपनी जिम्मेदारी निभाता रहेगा।
स्वास्थ्य मंत्री को संबोधित करते हुए अखबार ने उन्हें वैक्सीन की बर्बादी रोकने की नसीहत दी थी और कहा था कि उन्हें जो भी सबूत चाहिए वो दिए जाएंगे, पर टीके बर्बाद ना हो। इसके साथ ही Rahul gandhi ने ट्वीट करके ये भी कहा था कि देश में वैक्सीन की कमी होती जा रही है और कोविड मृत्यु बढ़ती जा रही है। केंद्र सरकार की नीति है ध्यान भटकाओ, झूठ फैलाओ, शोर मचाकर तथ्य छुपाओ। Rahul gandhi ने एक ग्राफ भी पोस्ट किया था जिसमें पाँच अप्रैल के बाद से देश में वैक्सीन में निरंतर कमी को दर्शाया गया था। Rahul gandhi के इस ट्वीट को लेकर उनका जमकर विरोध हुआ था। एक सोशल मीडिया यूजर ने तो व्यंग करते हुए कोरोना काल में कांग्रेस के मुख्य कार्य तक गिनवा दिए थे, जैसे कि वैक्सीन पर चिल्लाना, दिन भर मोदी पर चिल्लाना, सरकार से असहयोग करना, देश से बाहर देश की बदनामी करना और टूल किट के माध्यम से मोदी और हिंदू विरोधी साजिश करना। एक दूसरे यूजर ने कहा कि देशवासियों को कांग्रेस नामक वायरस की वैक्सीन पहले चाहिए और वो इसलिए क्योंकि एक तरफ Rahul gandhi सरकार से बच्चों की वैक्सीन मांगते हैं, दूसरी तरफ विपक्ष उसी वैक्सीन निर्माण रोकने के लिए कोर्ट में केस डालती है और अगले दिन फिर से राहुल वैक्सीन की कमी का रोना रोते हैं। ये है कांग्रेस की दोगली नीति। एक अन्य यूजर ने लिखा कि संविधान के अनुसार देखा जाए तो हेल्थ एक स्टेट सब्जेक्ट है, लेकिन एन नाइंटी फाइव मास्क दिलवाए मोदी, पीपीई किट्स भी मोदी दिलवाए, कोविड टू टेस्टिंग किट भी मोदी दे, हॉस्पिटल्स भी बनवाए मोदी, वेंटिलेटर्स भी खरीदे मोदी, बेड्स भी मोदी ही बढ़वाए, रेमडेसिविर भी मोदी ही दिलवाए, सारी दवाइयां मोदी खरीद के दे, ऑक्सीजन प्लांट्स भी मोदी लगवाए, कंटेनर्स दिलवाए मोदी, मोदी ही फंड्स उपलब्ध करवाए, मेडिकल ऑक्सीजन मोदी पहुंचाए, कॉन्सेंट्रेटर खरीदे मोदी, सिलेंडर भी मोदी खरीद के दे, वैक्सीन्स भी मोदी दिलवाए, जी एस टी भी पूरा हटा दे मोदी, आत्मनिर्भर पैकेज भी मोदी दे, फॉरेन एड भी मोदी दिलवाए, लॉकडाउन की जिम्मेदारी भी मोदी ले, अर्थव्यवस्था भी मोदी संभाले, माइग्रेंट्स को उनके घर भी मोदी पहुंचाए, वैक्सीनेशन भी मोदी करवाए, कोविड नाइनटीन सेंटर भी मोदी बनवाए, गरीबों को अन्न भी मोदी दे, कोविड नाइनटीन समीक्षा भी मोदी ही ले, मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर भी मोदी सुधारे। बाकी Rahul gandhi, कांग्रेस और गैर बीजेपी मुख्यमंत्री चौड़े से Twitter और Facebook पर बकलोली करके दिन रात मोदी की बुराई करेंगे और कहेंगे कि आखिर मोदी ने किया ही क्या है। तो Rahul gandhi को ये पता होना चाहिए कि एक छात्र भी कक्षा में सिर्फ यस मैडम यस मैडम करने से या फिर दूसरे छात्रों की गलतियां निकालने से नहीं, बल्कि सेल्फ स्टडीज करके ही परीक्षा में पास होता है। नसीहत तो एक ऐसी चीज है जो हर कोई हर कहीं दे सकता है। सिर्फ सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर दिन रात एक्टिव रहने और कुछ भी अनाप शनाप बकते रहने से ना कांग्रेस पार्टी की तरक्की होगी, ना देश की और ना खुद Rahul gandhi की।
सोनिया गांधी को चाहिए कि वो राहुल को थोड़ा समझाएं। भले ही सोनिया गांधी उनकी मां हो और मां के लिए उसका बच्चा ताउम्र बच्चा ही रहता है, लेकिन हकीकत तो ये है कि अब ना तो राहुल बच्चे हैं और ना ही युवराज। अब वो वृद्धावस्था में प्रवेश कर चुके हैं और बड़े बुजुर्गों के मुंह से इस तरह की बचकानी बातें जो हैं वो अच्छी नहीं लगती। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करें, शेयर करें और Capital Tv को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।